Mediatek Helio G6 का, G7 जाने की Gaming Prof. वाला Mediatek का Chipset वो G7 का सबसे आप कम वाला Chipset कहसे हो G25 तो यह G25 के उपर हैंपर एक फोन आज की डेट पर लॉच होए Redmi 9 ने, तो आने वाले दिनों में तो और भी काफ़ेट का यहांपर इसी price point पर इसी यहांपर specs के साथ यह processor के साथ बहुत सारे budget smartphone आने वाले जो कि यहांपर gaming century को होने वाले है लेकिन यहांपर यह जो specs है यह जो यहांपर computer सुनोगा यह chipset का वो तो यहांपर काफियो तक सारे phone में same ही रहेगा तो इसी के ऊपर यहांपर detail में आप पर बात करूँगा Mediatek Helio G25 के ऊपर clear यहांपर सब कुछ आपको detail in depth knowledge आपको मिल जाएगा तो इस वीडियो का लाग्स सब्सक्राइब देखना वीडियो को जली स्टाइब बढ़ा देमारा मैं यहांपर प्रधान यहांपर आपको low latency connection मिलता है यहांपर आपको लाग्स करेक्शन का मतलब यह होता है यहांपर कहीं पर भी कुछ भी गेमिंग करता है अपने स्मार्टफोन में तो अपने करहें तक देखाओ का खासके पबजी में बहुत ही प्रब्लम होता है जो डेटा का कनेक्शन आते है वह यहांपर कभी कभार यहांपर लैक करता है जिसके साबसे आपको गेमिंग है वह काफ़े तक बिगड़ जाते है लेकिन आप पर जो लाइव लाटे सी करेक्शन के मदद से आप बिलकुल अगर जीरी से जितने सारे चिपसेट एंपिड़ एक फिरी ओ इनमें आपको कम देखने हो मिलेगा नेक्स्ट करेक्टिविटी कही ना करी पर अगर आप गेमिंग करते हो तो वहां पर आपको बहुत ही जादा है पर प्र नेक्टिविटी के बज़े से आपका जो गेम में बहुत सारे यहां पर लैक्स ऐगरे और बहुत सारे आपको पेंग बगर देखने हो मिलता है तो, आप पर आपको क्लियर करना चाहूंगा बिल्कुल आपका data connection को drop ना करते हुए gaming के साथ आप game खेलते खेलते आप बिल्कुल बिल्कुल call पर बात कर सकते हो और Bluetooth आपको 5.0 का आप पर support मिलता है और इसके साथ यहांपर Wi-Fi भी आपको 5.0 का आपको support मिलता है यहांपर OctaCore ARM Cortex A53 64-bit का आपको procedure मिलता है और इसके साथ यहांपर इसके जो up to clock speed है यहांपर 2 GHz का clock speed आपको मिलता है जो कि इस price point के हिसाफ से अगर आप कम दामें सोचो और gaming के हिसाफ से सोचो तो यहांपर 2 GHz बहुत ही बढ़ी आए और इसके साथ यहांपर आपको GPU मिलता है OIMG Power VR 8320 और यह GPU भी आपको Mediatek Helio G35 भी आपको यही GPU आपको configuration देखने हो मिलेगा लेकिन यहांपर जो clock speed होगा यहांपर जो cortex A50 थे क्लॉक स्पीड वह थोड़ा यहांपर 2.3 GHz से लेकिन यहांपर लगवग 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 तेसे तो थोड़ा आपको मिलता जूलता है इसका साथ यहांपर GPU का आपको बोलना चाहूंगा जो अप्टू स्पीड है यहा तो इस डिस्प्ले आपको यहांपर सपोर्ट करता है सिर्फ और स्रेफ HD+, Full HD+, आपको विल्खुल नहीं मिलेगा, Full HD+, यहांपर जितने सारी वैरेंटसे यहांपर, Mediatek, Hilo, G35 से उपर वल जितने सारे हैं, सारे में आपको Full HD+, सपोर्ट मिल जाएगा, तो यहांपर विल्कु तो यहांब आपको dual camera तक support करेंगा जिसका configuration इया होगा 13 MP और 8 MP का dual detailed camera लग सकता है इसका साथ यहांड अपको 21 MP तक और इन दोनों camera configuration यानि आप एंट यापने वान जोन दोनों camera configuration में आप नियुक्षी 100 एक रहा थे रहा थक फ्रेम पर सेकेंड यहांद बिल्कुली और बहुत यहाँ पर advanced आप कह सेकते हो तो इसमें आपको Mediatek Halo G25 में आपको क्या-क्याँ पर benefit मिलता है जो कि cameras में तो cameras में आपको यहाँ पर benefit में कहना चाहूंगा जो कि आपको AI enhanced मिलता है EIA support मिलता है और इसके साथ यहाँ पर rolling shutter compensation engine मिलता है और इसके साथ यहाँ पर multi frame noise reduction और एक बात यहाँ पर मैं आपको नोट करने के लिए बोलता हूं जो कि आपर EIA support इसका मतलब यह नहीं कि आपको जो company आपर smartphone देगा उसमें भी आपको EIA support मिलेगा क्योंकि यह budget देगा smartphone साथ आ रहा है तो यहाँ पर future में मिल सकता है लेकिन अभी तो फिलाल EIA support यहाँ पर कहीं भी किसी फोन में नहीं मिलेगा आपको Next, storage technology और RAM management में यहाँ पर क्या कुछ है यहाँ पर क्या support करता है तो यहाँ पर आपको LPDDR-R3 और LPDDR-RX4 तो यहाँ पर इन दोनों यहाँ पर configuration support करता है लेकिन यहाँ पर company सायद आपको स्मार्टफोन में आपको यह provide करेगा LPDDR-R3 और यहाँ पर future में यहाँ हो सकते है कि R4 यहाँ पर मिल जाए लेकिन आपर अभी तक फिलाल यही तो काम चलाने दो और यहाँ पर maximum frequency यहाँ पर support करता है जो 933 MHz to 600 MHz और यह Mediatek Hero G35 में भी यही कहाँ पर configuration आपको मिलता है और इसके साथ यहाँ पर storage अगर मैं आपको clearly बोलू तो storage आपको यहाँ पर स्मार्टफोन budget range में बहुत ही बढ़ा है लेकिन अगर आप यहाँ पर gaming बगर करना चाहोगे अगर आप gaming करना चाहते हो कि हमारा यहाँ पर कम रहे हैं स्मार्टफोन अगर बजट बहुत चीज़ाद है फिर भी अगर आप चाहते हो कि मुझे गेमिंग करना है तो यह स्मार्टफोन के और जा सकते हो लेकिन अगर आपका बजट यहाँ पर टाइट नहीं है अगर आप चाहते हो कि नहीं मुझे एक अच्छागा सा गेमिंग चाहिए जो गेमिंग यहाँ पर फोड़ा लॉंग टर्म तक चल सको थोड़ा यहां पर बोर ना हूँ जो फ फोन ले लिजिए ताकि आपको जो यहां पर गेमिंग मिस्टर एक्सपरेंस जो यहां पर वो फोन में मिलेगा वह यहां पर बहुत ही लंग टर्म चल सकता है इसका मुकाबले तो यह जितना हो जब्सक्राइब करो किसी और तरफ जाओ मैं तो यहां पर कहूंगा कि यहां 25 से लेकिंगे आपर onwards यहां पर जाओ लेकिन आप पर G25 को यहां पर मैं कंसेडर नहीं करूगा क्योंकि आप लोग से यहां पर जूट बोले हैं कोई फाइदा नहीं क्योंकि हमारा जो चैनल का टाइग लाइन है जेनुए इस रियल तो इसे हम जेनुए नहीं बात करेंगे कोई फेक नहीं करेंगे तो फिलाले आपको वीडियो कहसा लगा मुझे कमेंट करना और जल्द से मिलते हैं और एक वीडियो में तब तक रहें थाइंक्यू सो मुझ पूर अश्य जेवेश